हाई गाईज नमस्कार अक्टूमबर 2022 में यानि की आज से ठीक दीन महिने पहले इस रोड की हालत बहुती खराब थी बहुती दयने इस्तति थी और अभी ये ज़स्ट बन के तैयार हो चुकी है तो बने रही मेरे साथ यूई इस वीडियो में इस रोड का काम आगे और चल रहा है मेरे साथ बने रही है आपको मैं बताऊंगा मेरा नाम हरी सर्ग्रा और आप देख रहे हैं तूर मारवारी राजस्तान की अनेक जगों की सडकों और अनेक जगों के रास्तों से रूबरू होने के लिए हमारे चैनल तूर मारवारी को सब्सक्राइब करके बेल आइक अप को प्रेस कीजिए इससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकिशन तुरंत मिलती रहे हम आपके लिए समय समय पर ऐसी ही वीडियो लाते रहते हैं और पूरे राजस्तान से आपको रूबरू करवाते रहते हैं हमारा मकसद है कि राजस्तान की सभी तरह की सडकों से पूरे भारत को रूबरू करवाना है आप देख रहे हैं बहुती ये देखिए अभी इस चड़क का काम चल रहा है इसके उपर मिट्टी डाली हुई है ये कच्च है रास्ता अभी इस पे कॉल तार भी साना बाकी है मैं बाइक पे चल रहा हूँ आप देख सकते हैं ये सड़क किस जगर की है इसके बारे में आपको जानने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा और अगर आपको पता चल चुका है कि ये वी वीडियो किस जगर का है कौन सा रास्ता है ये तो फटा फट जल्दी से कमेट सेक्षिन में जाके हमें जरूर बताईए ये सामने बकरियां चराने के लिए जा रहे हैं लोग कि राजस्तान की सांद्रेगिस्तान का जहाज इस पे आज भी लोग सामान लदा के जाते हैं ये द्रश्य ऐसा द्रश्य श्री प्राजस्तान में ही देखने को मिलेगा आपको चड़क के बीचो बीच ये स्कॉर्पियो गाड़ी खड़ी है कुछ लोग खड़े हैं कच्चा रास्ता है तो थोड़ा ध्यान से चलना पड़ता है वैसे या रॉलर से इस चड़क को समतल बनाया जा चुका है लेकिन इस पे भी कॉलतार भी चना बाकी है अगर आप समझ चुके हैं कि ये रास्ता किस जगह का है तो हमें कमेट सेक्षन में हवस्य बताईए सेर कीजिए ये देखे काम चल रहा है टेक्टर से मिट्टी को समतल किया जा रहा है इस रोड को ध्यान से देखिए अभी आप पक्का समझ गए होंगे ये देखिए आगे थोड़ा सा रोड बना हुआ है अभी आया है दोस्तों उम्मीद करता हूँ अभी आप समझ गए होंगे कि ये रोड दुन दाड़ा से काकानी दूनी और सतलाना कि ये लेखे सकलाना भी ले जाद चुका है